Hello friend, welcome to the platform. आज health first किचन में बना रही हूँ एक इंटरेस्टिंग ड्रिंक जो चीकू से तो बना है, पर इसमें है एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो इसको बहुत ही अच्छा टेस्ट दे रहा है। तो चलिए देखते हैं किचन में कि मैंने क्या यूज किया है वहाँ पर। इस ड्रिंक को बनाने के लिए मैंने लिए हैं आठ पीस भिगो कर रखे हुए काजू, चार पीस भिगो के रखी हुई खजूर और दो बड़े साइज के चीकू काट करके छील लिए हैं। और अब इसके साथ में है मेरे पास में चार चम्मच खाने वाली oats की, ये क्विक वाले oats है जिन्हें मैं थोड़े से पानी की सहायता से भिगो करके रख देती हूँ। इन सब की सहायता से हम एक अच्छा सा ड्रिंक तैयार करेंगे, पर अभी इसमें कुछ और भी चीज़ है जो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी और वो इस ड्रिंक को बहुत ही अच्छा टेस्ट देने वाली है। तो चलिए सबसे पहले हम डाल लेते हैं चीकू को अपने मिक्सर जार में और फिर उसके बाद मैं डालने वाली हूँ हमारे काजू। थोड़े से दो टुकड़े का चीकू के मैंने बचा के रख ली है, इन्हें हम गार्निशिंग के लिए काम में ले लेंगे। काजू डालने के बाद अब हम छील लेते हैं अपनी सारी खजूर को और इसके बीज को अलग कर देते हैं। फ्रेंड्स, हेल्थ बेनिफिट की बात करें तो चीकू तुरंत एनर्जी प्रोवाइड करता है तथा हमारे मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करता है। इसके अलावा इसमें vitamin A, B, C and E होता है। Calcium, magnesium, potassium, manganese, fibre और एंटीऑक्सीडेंट क्या कुछ नहीं पाया जाता है इसमें। और वहीं अगर हम oats की बात करें तो यह तो one of the healthiest grain है on the earth. Gluten free होने के साथ साथ यह इम्पोर्टेंट सोर्स ऑफ विटामिन भी है, मिनरल, फाइबर एंड एंटीऑक्सीडेंट सब कुछ तो है इसमें। यह वेट लॉस में मदद करते हुए हमारी ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है तथा हार्ट डिजीज की रिस्क को भी कम करता है। तो इन सब फायदों को देखते हुए हम इनको आज कंबाइन करेंगे अपनी कुछ और चीज़ों के साथ। तो यह है मेरी वो सीक्रेट चीज़ जिसे हम कोको पाउडर के नाम से जानते हैं। दो चम्मच ककाओ पाउडर के लिए मैंने और साथ में ही लिया है मैंने थोड़ा सा सिनेमन पाउडर, चुटकी भर, जो इसके फ्लेवर को इन्हेंस कर देगा। और डाल रही हूँ एकदम चिल्ड पानी, हाफ हाफ करके दो ग्लास, क्योंकि मैं दो ग्लास स्मूदी का बना रही हूँ तो हाफ हाफ ग्लास करके पानी लूँगी तो पूरी एक एक ग्लास स्मूदी बन जाएगी। इसे अच्छी तरह से ग्राइंड करके मैंने एकदम स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। यहाँ पर आप चाहे तो और भी आइस का प्रयोग कर सकते हैं अगर आप ठंडा ज़्यादा पसंद करते हैं तो, लेकिन मैं उतना ज़्यादा ठंडा पसंद नहीं कर रही हूँ तो इसलिए मैं इसे चिल्ड पानी के साथ ही सर्व कर रही हूँ। तो ये हमारा healthy drink तैयार हो गया है। अब मैं इसे गार्निश कर रही हूँ थोड़े से चीकू के कटे हुए टुकड़ों के साथ, जो बहुत अच्छे लगेंगे इसमें। और इसके साथ मैं एक और चीज़ इसमें डालूंगी, वो है मेरी डार्क चॉकलेट की पीसेज बारीक काट के रखे हुए है। इससे इसका फ्लेवर बहुत इन्हेंस हो जाएगा। अगर आपको डार्क चॉकलेट पसंद नहीं हो तो आप मिल्क चॉकलेट का भी प्रयोग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस रेसिपी में हमने न तो कोई दूध का प्रयोग किया है और न ही किसी प्रकार के स्वीटनर का, फिर भी यकीन मानिए ये बहुत ही बढ़िया लगती है, इतनी यम्मी कि अगर आप इसे किसी को भी पिलाएंगे तो वह आपकी इस रेसिपी का फैन बन जाएगा और बच्चे तो फटाफट ग्लास को खाली कर देंगे। तो मैं जानती हूँ कि आप भी इस प्रकार की रेसिपी ज़रूर बनाते हैं, तो आप उन रेसिपीज को मेरे साथ कमेंट करके ज़रूर शेयर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय जिनेंद्र।